Hello friends, good morning all of you. मैं GRADE UP कॉम्पिटिटिव क्लास से Arun Sir. तो आज मैं दूसरा प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ current AFFAIRS का, जो मस्ट आपका मिलेगा 40 मस्ट current AFFAIRS। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे और वीडियो को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। आज का दूसरा जो प्रैक्टिस सेट मैं लेकर आया हूँ, जो सभी एग्जाम के लिए NTPC, railway group D, ssc, Bihar DAROGA, Bihar ssc, MP police, Delhi police, सभी एग्जाम के लिए 40 मास्ट current AFFAIRS जो आपका वीडियो दो दूसरा है आपका, यानी प्रैक्टिस सेट 2 मैं लेकर आया हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच। और इस वीडियो को जो नए, नए हमारे YouTube channel GRADE UP competitive classes पर जो नए जुड़ेंगे और सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, जब भी मैं वीडियो बनाऊँ आपके पास पहुँचते रहे। तो मैं शुरू करता हूँ आज का मास्ट 40 current AFFAIRS। तो कल का जो पहले आपका होमवर्क दिया गया था आपका जो कमेंट बॉक्स में जवाब देने के लिए, तो उसमें मैं उसका आंसर बता देता हूँ। तो कल के लिए जो सवाल था आपका, कल का आपका सवाल था कि विश्व में सड़क नेटवर्क के मामले में भारत का स्थान कौन सा है, ये आपका सवाल था। ए में ऊपर से प्रथम, बी में ऊपर से द्वितीय, सी में नीचे से प्रथम और डी में नीचे से द्वितीय, ये आपका सवाल था। तो इसमें जवाब देने वाले बहुत से हैं जो हमारे छात्र छात्राएं जो भी हैं। तो विश्व में सड़क नेटवर्क के मामले में जो आपका था, ये आपका सवाल था कल के लिए जो मैं होमवर्क दिया था। तो इसे मैं थोड़ा देख लेता हूँ किनको मतलब कौन सबसे पहले जवाब दिए थे।
जो इक्कीस में जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथे संस्करण होगा तो आपका हरियाणा में होगा, बिल्कुल याद रखिए।
तो सबसे पहले आपका ए, एक नाम था आपका ऋतिक राज, ऋतिक राज आपका <coughs> ऋतिक राज और आपका बेबी कुमारी, सपना कुमारी, कुमार सोनू कुमार वर्मा, बहुत से हैं इसमें जो आंसर देने वाले। तो सभी का आंसर बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही आंसर सभी का। तो मैं सभी को Thank you so much answer देने के लिए। इसी तरह इसी तरह आप आंसर देते रहेंगे। आज का जो मैं होमवर्क लेकर आया हूँ कमेंट बॉक्स में जवाब देने के लिए, तो आज का पहला जो सवाल है आपका, जो होमवर्क के लिए जो आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में, बिल्कुल। क्या सवाल बोल रहा आपका, फसलों के नुकसान होने पर किसानों को मुआवजा देने हेतु किसान सहाय योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है, ये आपका सवाल है। जी कमेंट बॉक्स में जवाब देने के लिए जो आज का होमवर्क है, फसलों के नुकसान होने पर किसानों को मुआवजा देने हेतु किसान सहाय योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है, ये आपका सवाल है। थोड़ा सा इसमें देखेंगे, एक थोड़ा सा शुद्ध लिखा गया है जो आपका, उस पर ध्यान देंगे। किसान सहाय योजना किस राज्य तो सरकार द्वारा शुरू की गई है, तो ऑप्शन मध्य प्रदेश, ए में आपका, बी में उत्तर प्रदेश, सी में गुजरात, डी में हरियाणा। तो आप इसका आंसर दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। जी बिल्कुल। तो आज का होमवर्क है आपका। तो चलते हैं हम नेक्स्ट की ओर, जो आज का चालीस मोस्ट CRURENT AFFAIRS जो सभी एग्जाम के लिए है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे। जी आज का पहला सवाल, इस वीडियो को फटाफट लाइक भी कर देंगे, सब्सक्राइब भी कर देंगे। और शेयर भी कर देंगे। तो आज का पहला सवाल, 15 सितंबर 2020 को लोकसभा में सांसदों के वेतन में कटौती का बिल पारित किया गया। इसके तहत एक वर्ष तक उनके वेतन में कितने परसेंट की कटौती की जाएगी, ये आपका सवाल है। तो ए में पंद्रह परसेंट, बी में बीस परसेंट, सी में तीस, तीस परसेंट और डी में चालीस परसेंट। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल एक क्लास में बताया हुआ है, पढ़ाया हुआ है, बिल्कुल सही जवाब। इसका आंसर होगा तीस परसेंट। आपका वन का सी आंसर होगा तीस परसेंट, याद रखेंगे। जो पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस को लोकसभा में सांसदों के वेतन में कटौती का बिल पारित किया गया, तो एक वर्ष तक के लिए तीस परसेंट आपको कटौती की गई है। जो कोरोना महामारी जो फैला हुआ जिसकी वजह से, तो वन का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट दूसरे नंबर सवाल पर।
दूसरा सवाल क्या बोला कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल किन दो स्थानों के बीच चलाई गई? ए में कर्नाटक से उत्तर प्रदेश, बी में तमिलनाडु से पश्चिम बंगाल, सी में आंध्र प्रदेश से दिल्ली और डी में केरल से दिल्ली। तो आपका होगा आंसर दो का सी होगा, आंध्र प्रदेश से दिल्ली, जो दक्षिण भारत की पहली किसान रेल किन दो स्थानों के बीच चलाई गई? तो आंध्र प्रदेश से दिल्ली। और आपका पूछे कि भारत की पहली किसान रेल किन दो के बीच चलाई गई? तो आपका बिहार के दानापुर से आपका महाराष्ट्र बिल्कुल तक देवलाली तक चलाया गया, बिल्कुल याद रखेंगे। तो दो का सी होगा, भारत की पहली किसान रेल पूछे तो महाराष्ट्र से बिहार, और आपसे पूछे कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल तो आंध्र प्रदेश से दिल्ली। तो दो का सी। चलते हैं नेक्स्ट तीसरे नंबर सवाल पर, और इस वीडियो को शुरू से अंत तक देंगे, फटाफट सब्सक्राइब कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच। जो मोस्ट CRENT AFFAIRS 40 जो GRADE UP कॉम्पिटेटिव क्लासेस की ओर से सभी एग्जाम के लिए बनाया गया है। तीसरा सवाल, किस बैंक ने कपास उत्पादकों को ऋण प्रदान करने हेतु सफल नामक ऋण योजना की शुरुआत की है? तो ए में आईसीआईसीआई बैंक, बी में एसबीआई बैंक, सी में बैंक ऑफ बड़ौदा, डी में एचडीएफसी बैंक। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल थ्री का आंसर एसबीआई बैंक। याद रखें एसबीआई बैंक को ने आपका एक कपास उत्पादकों को ऋण प्रदान करने हेतु सफल नामक ऋण योजना की शुरुआत की है। तो एसबीआई की स्थापना 1955 यानी 1 जुलाई 1955, जो इसका पुराना नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, याद रखें जो 1921 में स्थापना हुई थी, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर एसबीआई के कर दिया गया, जो भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक बैंक है एसबीआई। एसबीआई का मुख्यालय मुंबई, याद रखें थ्री का सी ए, बी होगा। चलते हैं नेक्स्ट चौथे नंबर सवाल पर। जी आज का मोस्ट 40 CRENT AFFAIRS एमसीक्यू के रूप में लेकर आया हूँ। ज़्यादा मैं डिस्कशन नहीं करूँगा क्योंकि 40 मोस्ट है, आप लोग के बीच ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता हूँ। तो एमसीक्यू के रूप में 40 मोस्ट CRENT AFFAIRS जो सभी एग्जाम के लिए बनाया गया, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, फटाफट लाइक भी कर देंगे और फटाफट अपने दोस्तों को भी शेयर भी कर देंगे। चौथा सवाल की सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की किस धारा के तहत अब तक भारत में कुल 224 चीनी ऐप्स को प्रतिबंध किया जा चुका है? तो अनुच्छेद उनसठ के बी, अनुच्छेद आपका बी में अनुच्छेद इकसठ के ए और आपका सी में सड़सठ के बी और डी में उनहत्तर के ए। तो आपका आंसर हुआ चार का डी उनहत्तर के ए। बिल्कुल याद रखें सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम में मतलब उनहत्तर ए धारा के तहत अब तक भारत में कुल 224 चीनी ऐप्स को प्रतिबंध किया जा चुका है। तो चार का डी होगा। तो बिल्कुल याद रखें जो आपको चीन ने पूरे देश को कोरोना से ग्रसित किया है, तो उसकी वजह से भारत ने आपका चीनी ऐप्स को कुल 224 चीनी ऐप्स को प्रतिबंध लगा दिया है। बिल्कुल चार का डी होगा। चलते हैं नेक्स्ट पाँचवें नंबर सवाल पर। इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे और वीडियो को देखने के बाद जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में आप कि आज का मोस्ट CRENT AFFAIRS 40 आपका जो किस रूप में लगा, कैसा लगा जरूर बताएंगे, क्योंकि 40 मोस्ट current AFFAIRS जो मैं लेकर आया हूँ दूसरा प्रैक्टिस सेट, तो आपको सही साबित करेगा एग्जाम के लिए। सटीक आपका current AFFAIRS तैयार किया गया है जो एग्जाम को देखते हुए सभी एग्जाम के लिए NTPC, railway group D, ssc, Bihar DAROGA और आपका दिल्ली पुलिस या MP police, मैं ज़रूर बताऊंगा आप लोग को। इस वीडियो को ज़रूर देखेंगे और आपका एग्जाम में प्लस पॉइंट होगा ज़रूर। आपका इस जो मैं अभी से सेट प्रैक्टिस लेकर आऊँगा, जो दूसरा वीडियो आपका दूसरा सेट प्रैक्टिस में लेकर आप लोग के बीच में चल रहा हूँ, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और फटाफट लाइक भी कर देंगे। पांचवा सवाल, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन को लेकर प्रोजेक्ट प्लेटिना की शुरुआत की है? तो ए में उत्तर प्रदेश, बी में महाराष्ट्र, सी में आंध्र प्रदेश, डी और डी में आपका दिल्ली। तो इसका आंसर होगा आपका, यानी किस राज्य सरकार ने,
और तीसरे आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हुआ।
किस राज्य सरकार ने, आपका सवाल है किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन को लेकर प्रोजेक्ट प्लेटिना की शुरुआत की है, ये आपका सवाल है पांचवें नंबर का। तो इसका आंसर दे देंगे फटाफट जल्दी से। आपका पांच का आंसर होगा महाराष्ट्र। जी याद रखें, महाराष्ट्र जो आपका शुरू किया है प्रोजेक्ट प्लेटिना, तो पांच का भी। और आपका महाराष्ट्र राज्य का गठन एक मई उन्नीस सौ साठ, याद रखें। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई, और मुंबई से मुंबई पूछेगा कब कर दे, उन्नीस सौ पंचानवे। रंगोली, तमाशा और आपका लावनी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आपका महाराष्ट्र। पाँच का भी होगा। चलते हैं नेक्स्ट छठे नंबर सवाल पर। छठे नंबर सवाल क्या बोल रहा है कि एशिया का सबसे बड़ा solar plant Rewa solar plant किस राज्य में स्थापित किया गया है, ये आपका सवाल है। ए में कर्नाटक, बी में उड़ीसा, सी में तमिलनाडु, डी में मध्य प्रदेश। तो आपका छः का डी आंसर होगा मध्य प्रदेश, जो एशिया का सबसे बड़ा solar plant Rewa solar plant है जो शुरू की गई है, स्थापित की गई है, वो आपका मध्य प्रदेश में। तो छः का डी होगा मध्य प्रदेश की जो आपका मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश का राज्यपाल लालजी टंडन, तो छः का डी होगा। नमस्ते ओरछा किस राज्य में जो एक फेस्टिवल बनाया गया, तो मध्य प्रदेश, तो छः का डी होगा। चलते नेक्स्ट आपका सातवें नंबर सवाल पर, और याद रखें सात जो आपका मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, जो आपका दो हज़ार उन्नीस में जो भारत का सबसे बड़ा स्वच्छ, जो आपका भारत का सबसे स्वच्छ राजधानी घोषित किया गया वो भोपाल को घोषित किया गया था। याद रखें जो दो हज़ार उन्नीस में भारत का सबसे आपका पूछे स्वच्छ राजधानी तो भोपाल, बिल्कुल याद रखें। तो सात आपका सातवां सवाल चलेंगे। सातवां सवाल क्या बोला कि जून दो हज़ार बीस में माइकल किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए, ये आपका सवाल है। ए में मैक्सिको, बी में आयरलैंड, सी में न्यूजीलैंड, डी में ब्रिटेन। तो आपका सात का आंसर होगा बिल्कुल जून दो हज़ार बीस में माइकल, माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए, ये आपका सवाल है। थोड़ा सा मिक्स प्रिंट हुआ है।
माइकल मार्टिन पढ़ेंगे इसको, माइकल मार्टिन। कहने का मतलब सवाल सातवें नंबर सवाल क्या बोल रहा है कि जून 2020 में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए? तो ए में मैक्सिको, बी में आयरलैंड, सी में न्यूजीलैंड <coughs> और डी में ब्रिटेन। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें सात का भी होगा आयरलैंड, बिल्कुल याद रखें आयरलैंड की राजधानी डबलिन, तो सात का भी होगा। और आपको मालूम होगा कि राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल की प्रक्रिया जो आयरलैंड के संविधान से लिया गया, डीपीएसपी जो आपका राज्य की नीति निर्देशक तत्व तो कहाँ से लिया गया? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया, याद रखें सात का भी होगा। चलते नेक्स्ट, और आयरलैंड ने डीपीएसपी जो लिया वो स्पेन से लिया था, बिल्कुल याद रखें आयरलैंड ने स्पेन से लिया और भारत ने आयरलैंड से लिया। तो आठवां सवाल क्या बोल रहा है, किस राज्य में डेढ़ सौ से अधिक लाइकेन प्रजाति के साथ भारत का पहला लीचन पार्क स्थापित किया गया? ये आपका सवाल है। ए में केरल, बी में मेघालय, सी में उत्तराखंड, डी में असम। तो आपका आंसर हुआ आठ का सी हुआ उत्तराखंड, याद रखें जो आपका डेढ़ सौ से अधिक लाइकेन प्रजाति के साथ भारत का पहला लीचन पार्क स्थापित किया गया वो उत्तराखंड। और उत्तराखंड की राजधानी देहरादून। और उत्तराखंड की जो आपका पूछेगा ग्रीष्म राजधानी तो गैरसैंण, उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी पूछेगा तो आपका गैरसैंण। और उत्तरांचल से उत्तराखंड दो हज़ार सात में किया गया। और पूछेगा आपसे सवाल की नंदा देवी चोटी किस राज्य में? उत्तराखंड। और पूछेगा कि फूलों की घाटी उत्तराखंड। और आपसे पूछेगा चमोली घाटी राष्ट्रीय उद्यान उत्तरा, ए, उत्तराखंड। और आपसे क्या पूछेगा बिल्कुल याद रखें जो मास्ट आपका फूल त्यौहार, ए, फूल देही त्यौहार किस राज्य में मनाया गया? तो उत्तराखंड। तो आठ का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट, उत्तराखंड के जो राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य हैं और उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वो त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, ये भी याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट नौवें नंबर सवाल पर, किस भारतीय अर्थशास्त्री को जर्मन बुक का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? ए में मनमोहन सिंह, बी में रघुराम, रघुराम राजन, सी में अमर्त्य सेन और डी में भालचंद्र मुंगेकर। तो आपका नौ का सी होगा अमर्त्य सेन को जो जर्मन बुक का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार प्रदान किया गया, याद रखें नौ का सी होगा। और अमर्त्य सेन को मालूम होगा जो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल शांति का पुरस्कार मिला था आपको, नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार जो मिला था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ अंठानवे। तो याद रखें नौ का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट दसवें नंबर सवाल पर। दसवां सवाल क्या बोलेगा, छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन दो हज़ार बीस कहाँ आयोजित किया गया? तो ए में थाईलैंड, बी में फिलीपींस, सी में सिंगापुर, डी में भारत। तो छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन दो हज़ार बीस कहाँ आयोजित किया गया? तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें जो वियतनाम में आपका दस का डी ऑप्शन देखें थोड़ा सा मिक्स प्रिंट हुआ है। छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन दो हज़ार बीस कहाँ आयोजित किया गया? तो ए में आपका थाईलैंड, बी में फिलीपींस, सी में सिंगापुर और डी में आपका ऑप्शन गलत हुआ है, यहाँ पे वियतनाम कर देंगे, डी में ऑप्शन वियतनाम है, तो आपका आंसर यही होगा, डी आंसर होगा, बिल्कुल याद रखें। जो छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन दो हज़ार बीस कहाँ आयोजित किया गया? तो वियतनाम के हनोई में, बिल्कुल याद रखें। तो दस का डी होगा। मिक्स थोड़ा सा यहाँ पे हो गया ऑप्शन में आपका टाइपिंग करते समय, बिल्कुल बहुत मेहनत करने पड़ता है टाइपिंग में, तो क्वेश्चन तैयार होता है चालीस मास्ट, तो थोड़ा मिक्स प्रिंट होता है, इससे घबराएंगे नहीं आप लोग। ग्यारहवां सवाल क्या चलते हैं। ग्यारहवां सवाल बोल रहा है कि भारत, भारत के बाहर विश्व का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में स्थापित किया जाएगा? ये आपका सवाल है। ए में रूस, बी में अमेरिका, सी में कनाडा, डी में फ्रांस। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल ये ग्यारह का अमेरिका में, याद रखें। जो भारत के बाहर विश्व का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो अमेरिका, ग्यारह का बी आंसर होगा। और अमेरिका जो आपका जो बाइडन जो छियालीसवें राष्ट्रपति बनेंगे, जो आपका बीस जनवरी को शपथ लेंगे दो हज़ार इक्कीस को, बिल्कुल याद रखें, जो छियालीसवें में बनाया बनाया जाएगा अमेरिका के राष्ट्रपति जो डोनाल्ड ट्रंप को पराजित किया है, बिल्कुल याद रखें। ग्यारह का भी होगा। अमेरिका का राजधानी वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी का जो पूर्ण रूप डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया जो वाशिंगटन पोटोमैक नदी किनारे, बिल्कुल याद रखें। तो ग्यारह का भी होगा। चलते नेक्स्ट अमेरिका के अच्छे अमेरिका के आपका ए, राष्ट्रपति के आवास का नाम पूछेगा तो आपका ए, क्या बोलते हैं आपका अमेरिका के राष्ट्रपति के आवास का नाम पूछेगा तो व्हाइट हाउस, याद रखें। ग्यारह का भी होगा। चलते हैं नेक्स्ट बारहवें नंबर सवाल पर। जो अभी तक इस वीडियो को जो लाइक नहीं किए लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच, और जरूर बताएंगे इस वीडियो को देखने के बाद कि आज का चालीस मार्च current Affairs कैसा लगा, जरूर बताएंगे आप लोग। बारहवां सवाल के हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी के मुख्यालय का नाम मेरी जैक्सन के नाम पर रखने का निर्णय लिया है, ये आपका सवाल है। ए में इसरो, बी में जाक्सा, सी में नासा, डी में आपका इसरो। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें द्वारा का सी होगा, नासा का जो नाम बदलकर आपका ए, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी का नाम मुख्यालय, तो नासा जो आपका एजेंसी जो है अमेरिका का एजेंसी है, उसका मुख्यालय का नाम मेरी जैक्सन के नाम पर रखने का निर्णय लिया है, बिल्कुल याद रखें। तो आपको मालूम है नासा का जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी, याद रखें नासा का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी और नासा की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी, बिल्कुल याद रखें, जो अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। तो बारह का सी हुआ। चलते नेक्स्ट तेरहवें नंबर सवाल पर। तेरहवां सवाल का कि ई पंचायत पुरस्कार दो हज़ार बीस में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ए में हिमाचल प्रदेश, बी में हरियाणा, सी में उत्तर प्रदेश, डी में पंजाब। <coughs> तो आपका आंसर हुआ हिमाचल प्रदेश, बिल्कुल पढ़ाया गया सवाल ही। ई पंचायत पुरस्कार दो हज़ार बीस में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? तो हिमाचल प्रदेश, तेरह का ये आंसर हुआ। अब पूछेगा सवाल है कि हिमाचल प्रदेश का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर, बिल्कुल याद रखें। अब आपसे पूछेगा कि बिल्कुल याद रखेंगे कि पीन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश। खीरगंगा नेशनल पार्क किस राज्य का? तो हिमाचल प्रदेश, बिल्कुल याद रखेंगे। और नाती थाली किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आपका हिमाचल प्रदेश। तो तेरह का ए आंसर होगा, बिल्कुल याद रखेंगे। और हिमाचल प्रदेश की जो आपका दूसरी राजधानी पूछेगा तो धर्मशाला, और हिमाचल प्रदेश की राजधानी आपका शिमला, शिमला का नया नाम श्यामला भी याद रखेंगे। और हिमाचल प्रदेश में एक रोहतांग दर्रे जो स्थित है उसका नया नाम अटल सुरंग कर दिया गया है, बिल्कुल याद रखें। तेरह का ए आंसर होगा। चलते नेक्स्ट चौदहवें नंबर सवाल पर। चौदहवां सवाल क्या हो रहा है कि बीस जून दो हज़ार बीस को मनाए गए विश्व शरणार्थी दिवस का थीम क्या था? ये आपका सवाल है। ए में एवरी एक्शन काउंट्स, बी में take a step onward refuge, और सी में टाइम फॉर सॉलिडरिटी रिफ्यूज, और आपका डी में we stand together. तो चौदह का आंसर आपका होगा बिल्कुल ए होगा आंसर होगा एवरी एक्शन काउंट्स, बिल्कुल चौदह का ये आंसर याद रखेंगे। जो आपका थीम है जो मनाया गया आपका बीस जून को विश्व शरणार्थी दिवस, जो उसका थीम एवरी एक्शन काउंट्स, तो चौदह का ए। जी बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे याद रखें एक थीम पूछते रहता है एग्जाम में, तो मैं हर आपको वीडियो में एक थीम डालूंगा, बिल्कुल याद रखें। और एक दिवस भी इस बन गया आपका कि विश्व शरणार्थी दिवस पूछे बीस जून को, तो चौदह के ए होगा आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पंद्रहवें नंबर सवाल पर। मैं ज़्यादा डिस्कशन नहीं लूँगा क्योंकि एमसी के रूप एम सी क्यू के रूप में चल रहा है आपका most current affair with S T G K, जो चालीस मास्ट जो GRADE UP कॉम्पिटेटिव क्लासेस की ओर से आपको दिया जा रहा है। बिल्कुल इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे और देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। पंद्रहवां सवाल क्या हो रहा है आपका कि इनवाइनेबल, इनवाइनेबल ए ट्रिब्यूट मनोहर पारिकर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये आपका सवाल है। तो ए में ताहिरा कश्यप, बी में भालचंद्र मुंगेकर और सी में तरुण विजय और डी में भारती एस प्रधान। तो आपका पंद्रह का आंसर होगा तरुण विजय, याद रखें जो लिखा गया आपका पुस्तक। तो पंद्रह का सी हुआ। चलते हैं नेक्स्ट सोलहवें नंबर सवाल पर। इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, देखने के बाद फटाफट लाइक कर देंगे बिल्कुल, और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे और ज़रूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में आज का सवाल कैसा लगा, जरूर बताएंगे। और जो सभी एग्जाम के लिए बनाया गया NTPC, railway group D, ssc सभी एग्जाम के लिए बनाया गया, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। और जो हमारे YouTube channel GRADE UP competitive classes पर जो नए जुड़ेंगे और सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। बिल्कुल सोलहवां सवाल, सवाल क्या बोल रहा है कि कोनेरू हम्पी का संबंध किस खेल से, ये आपका सवाल है। तो आपका ए में बैडमिंटन, बी में शतरंज, सी में टेनिस, डी में फुटबॉल। तो आपका आंसर होगा कोनेरू हम्पी का संबंध किस खेल से, तो शतरंज होगा, बिल्कुल याद रखें। सोलह का भी होगा बिल्कुल। और एक फिटनेस शब्द पूछता है, फिटनेस शब्द किस खेल से, तो शतरंज, शतरंज में चौंसठ खाने होते हैं, भी, भी याद रखें। तो सोलह का भी। चलते हैं नेक्स्ट आपका सत्रहवें नंबर सवाल पर।
आज का धमाका current affair grade up competitive classes की ओर से बिल्कुल। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें जी बिल्कुल। आ, कहा गया है कि तेरे पसीने की हर बूंद को मोती मोती जैसा चमकाऊंगा, माँ तो सब सबसे बड़े, माँ तो सपने बड़े देखना बड़े करके मैं दिखलाऊंगा, बिल्कुल कहा गया है। तो मास्ट आपका चालीस CRENT AFFAIRS इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे जी। मेहनत करनी है सफल होने के लिए तो आपको दिन रात मेहनत करना होगा बिल्कुल है। और GRADE UP कॉम्पिटिटिव क्लासेज की ओर से आपका GRADE UP कॉम्पिटिटिव क्लासेज से जुड़े रहना होगा। जो मास्ट CRENT AFFAIRS जो दिया जाता है arun Sir के द्वारा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। तो सत्रहवां सवाल, किस राज किस राज्य ने वंदे उत्कल जननी को राज्य गीत का दर्जा प्रदान किया है? ये आपका सवाल है। किस राज्य ने वंदे उत्कल जननी को राज्य गीत का दर्जा प्रदान किया है? तो आपका ऑप्शन नंबर सत्रह का ए में तमिलनाडु, बी में पश्चिम बंगाल, सी में उड़ीसा और डी में असम। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल सत्रह का उड़ीसा जी बिल्कुल सी आंसर होगा। आप यहीं से पकड़ सकते हैं प्रश्न में आंसर आपका जी मालूम होगा उत्कल जो आपका प्राचीन नाम है उड़ीसा का, बिल्कुल याद रखेंगे। अब पूछेगा कि उड़ीसा के तट को क्या बोलते हैं? तो उत्तरी सरकार तट कहा जाता है। उड़ीसा के तट को उत्तरी सरकार तट या आपका उत्कल तट बोलते हैं, याद रखेंगे। सत्रह का सी होगा। चिल्का झील किस राज्य में? तो उड़ीसा। और उड़ीसा का मुख्यमंत्री आपका नवीन पटनायक, उड़ीसा का राज्यपाल गणेशी लाल, बिल्कुल याद रखें। उड़ीसा बिहार से जो उन्नीस सौ छत्तीस में अलग हुआ, बिल्कुल याद रखें। और आपसे पूछा कि चिल्का ये सिमलीपाल भितरकनिका नेशनल पार्क किस राज्य में? तो आपका उड़ीसा। सत्रह का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट। और आपका नुआखाई उत्सव जो मनाया गया, जो उड़ीसा में मनाया गया, बिल्कुल याद रखेंगे। अठारहवां सवाल क्या हो रहा है, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। देखने के बाद फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच। अठारहवां सवाल, मई दो हज़ार बीस में किस राज्य के प्रसिद्ध काले चावल को जी I tag प्रदान किया गया है? ये आपका सवाल है। ए में छत्तीसगढ़, बी में पश्चिम बंगाल, सी में मिजोरम, डी में मणिपुर। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल मणिपुर होगा, याद रखें। मई दो हज़ार बीस में किस राज्य के प्रसिद्ध काले चावल को जी I tag प्रदान किया गया? तो आपका मणिपुर। अठारह का डी आंसर होगा जी, बिल्कुल याद रखेंगे। और आपका लोकटक झील पूछेगा किस राज्य में? मणिपुर, याद रखेंगे। जो आपका लोकटक झील पर ही आपको मालूम होगा कि विश्व का तैरता हुआ एक राष्ट्रीय उद्यान कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान जो मणिपुर में, जो पूछे आपसे सवाल कि उत्तरी पूर्वी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, तो लोकटक झील याद रखें, जो अठारह का सी अठारह का डी होगा, याद रखें मणिपुर। चलते नेक्स्ट उन्नीसवें नंबर सवाल पर।
इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, देखने के बाद जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। उन्नीसवां सवाल कि हाल ही में 500 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ए में किरण पोलार्ड, बी में रोहित शर्मा, सी में डेविड वार्नर और डी में विराट कोहली। तो आपका आंसर होगा किरण पोलार्ड, बिल्कुल याद रखें, जो हाल ही में टी ट्वेंटी पाँच सौ मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी बन गए। तो उन्नीस का ए होगा। चलते नेक्स्ट आपका बीसवें नंबर सवाल पर। बीसवां सवाल क्या बोला कि आपका जनवरी 2020 में, जनवरी 2020 में भारत ने होर्मुज शांति, होर्मुज शांति पहल में हिस्सा लिया, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? ये आपका सवाल है। जी बिल्कुल, थोड़ा सा इसमें कभी क्या बीच में होता है, मैं दोस्तों की मैं रात को आपका current Affairs बनाता हूँ तो थकावट ज़्यादा हो जाता है, इसकी वजह से नींद आने लगता है, तो इसमें थोड़ा सा मिक्स प्रिंट होता है आपका लिखने में, तो थोड़ा सा ये सटीक क्वेश्चन नहीं बन पाया। जनवरी 2020 में, जनवरी 2020 में भारत ने होर्मुज शांति पहल में हिस्सा लिया, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? ये आपका सवाल है। जी मैं पढ़कर आपको बता दिया, तो आपका आंसर देना। ए में ईरान, बी में इराक, सी में सऊदी अरब, डी में ई ए ई। तो आपका आंसर होगा ईरान, बिल्कुल याद रखें। बीस का ये आंसर होगा ईरान, ईरान की राजधानी तेहरान, याद रखेंगे इस तरह। तो बीस का ए। चलते हैं नेक्स्ट इक्कीसवें नंबर सवाल पर। इक्कीसवां सवाल क्या होगा कि वर्ष 2023 में पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ए में स्पेन, बी में नीदरलैंड, सी में भारत और डी में टोक्यो। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें भारत में होगा। जो वर्ष 2023 में पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो भारत। इक्कीस का सी। चलते हैं नेक्स्ट आपका बाईसवें नंबर सवाल पर। बाईसवां सवाल क्या है, भारत का पहला जीवित पाल कला संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ये आपका सवाल है। ए में कर्नाटक, बी में तमिलनाडु, सी में उड़ीसा, डी में केरल। तो आपका आंसर होगा याद रखें जो भारत का पहला जीवित पाल कला संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो आपका कर्नाटक होगा। बाईस का ए आंसर होगा, बिल्कुल याद रखें। और कर्नाटक का मुख्यमंत्री येदियुरप्पा जी हैं और आपका कर्नाटक का राज्यपाल वज्जू भाई वाला जी हैं। और आपसे पूछे कर्नाटक, जी बिल्कुल याद रखें कर्नाटक में जो आपका जो कर्नाटक ने 18 जून को मास्क डे मनाया, बिल्कुल याद रखेंगे। और आपका तितली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? कर्नाटका में। बनेरघट्टा जिसको बोलते हैं वो आपका कर्नाटका में ही है, जो तितली के लिए प्रसिद्ध है। और आपसे पूछे कि बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? कर्नाटक में। और आपसे पूछे अंसी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? कर्नाटक में। और कुनीता करगा यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो कर्नाटक। तो बाईस का ए होगा। और आपसे क्या पूछा कि कैगा परमाणु संयंत्र किस राज्य में? तो कर्नाटक। चलते हैं नेक्स्ट तेईसवें नंबर सवाल पर।
जो इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच। तो ऐसा लंबा क्वेश्चन है इसलिए चलते हैं नेक्स्ट तेईसवें नंबर सवाल पर। जनवरी 2020 में केंद्र सरकार और ब्रू जनजाति के बीच तेईस साल पुराने शरणार्थी संकट को समाप्त करने हेतु समझौता हुआ, तो ब्रू जनजाति का संबंध किस राज्य से है? ये आपका सवाल है। ए में असम, बी में त्रिपुरा, सी में मिजोरम, डी में बी, बी और सी दोनों। ये आपका सवाल है तेईस नंबर का। तो आपका आंसर हुआ बी और सी दोनों, आपका तेईस का डी आंसर हुआ। यानी जो ब्रू जनजाति का संबंध किस राज्य से, तो आपका त्रिपुरा और मिजोरम। तो तेईस का डी। चलते नेक्स्ट चौबीसवें नंबर सवाल पर। चौबीसवें नंबर सवाल क्या बोल रहा आपका, किस भारतीय हवाई अड्डा को देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा घोषित किया गया है? ये आपका सवाल है। तो ए में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, बी में कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, सी में छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, डी में चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो आपका चौबीस का आंसर होगा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, बिल्कुल याद रखें जो आपका दिल्ली में है, बिल्कुल याद रखें। किस भारतीय हवाई अड्डे को देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा घोषित किया गया? तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो चौबीस का ये आंसर हुआ। चलते हैं नेक्स्ट पच्चीसवें नंबर सवाल पर। अभी तक जो इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच, और हमारे यूट्यूब चैनल पर जो नए जुड़ेंगे वो सब्सक्राइब कर देंगे। जमास्ट चालीस current Affairs जो सेट प्रैक्टिस दूसरा चल रहा है आपका। तो पच्चीसवां सवाल क्या बोल रहा है, किस राज्य कैबिनेट ने वायु प्रदूषण से निपटने हेतु एक बड़ा कदम उठ-, उठाते हुए इलेक्ट्रिक वाहन नीति दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दी है? ये आपका सवाल है। ए में दिल्ली कैबिनेट, बी में बिहार कैबिनेट, सी में झारखंड कैबिनेट और डी में पंजाब कैबिनेट। तो आपका आंसर होगा ट्वेंटी फाइव का, बिल्कुल याद रखें दिल्ली कैबिनेट, याद रखें जो आपका वायु प्रदूषण से निपटने हेतु एक बड़ा कदम उठाते हुए इलेक्ट्रिक वाहन नीति दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दी है। तो आपका दिल्ली कैबिनेट पच्चीस का है। दिल्ली का मुख्यमंत्री आपका अरविंद केजरीवाल, जो झाड़ू छाप चुनाव चिन्ह है। और क्या पूछा कि दिल्ली में आपका विधानसभा की सीटें सत्तर, दिल्ली में लोकसभा सीटें सात और राज्यसभा सीटें तीन, याद रखें। तो पच्चीस का ए हुआ। चलते हैं नेक्स्ट आपका छब्बीसवें नंबर सवाल पर। छब्बीसवां सवाल आपसे क्या बोल रहा है, देश में पहली बार आयोजित किए जा रही खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? ये सवाल है, देश में पहली बार आयोजित किए जा रहे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो ए में उड़ीसा, बी में झार बी में बिहार, सी में झारखंड, डी में राजस्थान। तो छब्बीस का आंसर आपको होगा, बिल्कुल याद रखें छब्बीस का आंसर उड़ीसा होगा, बिल्कुल याद रखें। जो आपका पहली बार जो शुरुआत की गई है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभारंभ तो उड़ीसा में, छब्बीस का ए। चलते हैं नेक्स्ट सत्ताईसवें नंबर सवाल पर। सत्ताईसवां सवाल आपसे क्या बोला कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारतीय वायुसेना के इंद्रधनुष युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया? तो ए में सिंगापुर, बी में इंग्लैंड, सी में अमेरिका, डी में फ्रांस। तो आपका सत्ताईस का आंसर हुआ इंग्लैंड के बीच आपका इंद्रधनुष युद्धाभ्यास जो आपका संपन्न हुआ वो इंग्लैंड और भारत के बीच जो वायुसेना के के द्वारा, तो सत्ताईस का भी होगा, बिल्कुल याद रखें। और इंग्लैंड की राजधानी आपका लंदन और इंग्लैंड की मुद्रा डॉलर याद रखें। और इंग्लैंड जो आपका दो हज़ार उन्नीस का विश्व कप क्रिकेट का विजेता टीम है इंग्लैंड, याद रखें, जो आपका न्यूजीलैंड को हराया था, तो सत्ताईस का भी होगा। चलते हैं नेक्स्ट अट्ठाईसवें नंबर सवाल पर। अट्ठाईसवां सवाल क्या बोला कि लोकसभा ने हाल ही में गर्भपात की अधिकतम सीमा बीस सप्ताह से बढ़ाकर कितने सप्ताह करने की अनुमति देने वाले विधेयक को पारित कर दिया है? तो ए में आपका अट्ठाईस सप्ताह, बी में उनतीस सप्ताह, सी में सत्ताईस सप्ताह और डी में चौबीस सप्ताह। तो आपका सवाल बिल्कुल याद रखें, जो लोकसभा ने हाल ही में गर्भपात की अधिकतम सीमा बीस साल से बढ़ाकर कितने सप्ताह करने की अनुमति देने वाले विधेयक को पारित कर दिया है? तो आपका चौबीस सप्ताह याद रखें, अट्ठाईस का डी होगा चौबीस सप्ताह तक, बिल्कुल। चलते हैं नेक्स्ट, आपका एक बार याद रखें, लोकसभा अनुच्छेद जो होता है इक्यासी के तहत गठन किया जाता है लोकसभा, तो अट्ठाईस का डी। चलते हैं नेक्स्ट आपका बाईसवें नंबर सवाल पर। और लोकसभा को बोलते हैं टेम्प्रोरी हाउस बोलते हैं, बिल्कुल याद रखें, लोकसभा को भंग किया जा सकता है, बिल्कुल भी याद रखें। जो पच-, अनुच्छेद पचासी के तहत जो राष्ट्रपति करता है प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो उनतीसवां सवाल क्या हो रहा है आपका कि मणिपुर में विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल निर्मित किया जा रहा है, यह पुल किस नदी पर बनाया जाएगा? ये आपका सवाल है। ए में बराक, उनतीस का थोड़ा देख लेंगे। आपका मणिपुर में विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल निर्मित किया जा रहा है, यह पुल किस नदी पर बनाया जाएगा? तो ए में आपका बराक, बी में इम्फाल, सी में सोनई और डी में आयरिंग। तो आपका आंसर हुआ उनतीस का, बिल्कुल आप ऑप्शन से पकड़ सकते हैं। तो उनतीस का डी होगा, आयरिंग आपका नदी पर बनाया जाएगा जो मणिपुर में है, विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल निर्मित किया जा रहा है, तो उनतीस का डी होगा। चलते हैं नेक्स्ट आपका तीसरे नंबर सवाल पर। तीसवां सवाल क्या है कि भारत की पहली किसान रेल का परिचालन किन दो स्थानों के बीच चलाया गया?
ये आपका सवाल है जी। जस्ट मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में बताए थे दूसरे नंबर सवाल का, तो वही सवाल आपका है। भारत की पहली किसान रेल का परिचालन किन दो स्थानों के बीच चलाया गया? तो ए में लखनऊ से कोलकाता, बी में दिल्ली से कानपुर, डी में देवलाली से दानापुर और डी में नास, नासिक नासिक से लखनऊ। तो आपका आंसर हुआ देवलाली से दानापुर, यानी महाराष्ट्र से आपका दानापुर के बीच चलाया गया पहली किसान रेल, जो तीस का सी होगा, मोस्ट है आपका क्वेश्चन। और दक्षिण भारत पूछेगा तो आंध्र प्रदेश से दिल्ली, याद रखें तीस का सी। चलते हैं नेक्स्ट, और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच, और ज़रूर बताएंगे आज का मोस्ट चालीस current AFFAIRS जो एमसीक्यू के रूप में मिल रहा है आपको, जो आपका सभी एग्जाम के लिए NTPC, railway group D, SSC, Bihar DAROGA, Bihar SSC, MP police, Delhi police सभी एग्जाम के लिए बनाया गया। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे और देखने के बाद जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। इकतीसवां सवाल, वर्ष दो हज़ार बीस में अमेरिका में होने वाले उपराष्ट्रपति के chunav में किस भारतीय मूल की महिला को उम्मीदवार के रूप में चुना गया है? ये आपका सवाल है। ए में तुलसी गबार्ड, बी में कमला हैरिस और सी में अर्चना सोरेन और डी में चंद्रिका शाह। जी बिल्कुल याद रखें आपका जो चुना गया वो कमला हैरिस को याद रखेंगे। जो अभी आपको मालूम हुआ कि अमेरिका में जो उपराष्ट्रपति जो चुने गए हैं वो कमला हैरिस जो आपका इंडियन निवासी है, मूल निवासी, और ऐसे आपको जमैका कर अभी में रहती हैं, जमैका और इंडिया दोनों का कहलाएगा आपका जो कमला हैरिस जो अड़तालीसवें आपका उपराष्ट्रपति बनाया गया है कमला हैरिस को, तो इकतीस का बी होगा। चलते नेक्स्ट आपका बत्तीसवें नंबर क्वेश्चन पर। बत्तीसवां सवाल क्या हो रहा है कि केंद्रीय आवास और शहरी मामले मंत्रालय द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार बीस के तहत किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ए में सूरत, बी में मुंबई, सी में इंदौर और डी में बेंगलुरु। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें जो बत्तीस का सी आंसर होगा आपका केंद्रीय आवास और शहरी मामले मंत्रालय द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार बीस के तहत किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? तो इंदौर। याद रखें बाईस बत्तीस का सी जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर इंदौर, बिल्कुल याद रखें। और जो उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में आपको जो स्वच्छ घोषित किया गया था तो सबसे बड़ा स्वच्छ शहर पूछेगा दो हज़ार उन्नीस का तो अहमदाबाद, जो आपका गुजरात का सबसे बड़ा शहर है अहमदाबाद। और अब से क्या पूछे कि सबसे दो हज़ार उन्नीस के अनुसार सबसे स्वच्छ राजधानी तो भोपाल, और सबसे बड़ा स्वच्छ शहर तो अहमदाबाद, और आपका स्वच्छ केवल स्वच्छ शहर पूछे तो इंदौर जो चौथी बार बनी है, तो बत्तीस का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट तैंतीसवें नंबर सवाल पर।
तैंतीसवां सवाल का कि हाल में किस देश ने महात्मा गांधी का तस्वीर को अपने देश के सिक्कों पर अंकित करने की घोषणा की है? तो ए में ब्रिटेन, बी में अमेरिका, सी में इजराइल, डी में सऊदी अरब। तो आपका तैंतीस का आंसर होगा ब्रिटेन, याद रखेंगे ब्रिटेन ने जारी करने का घोषणा की है जो अपने देश के सिक्कों पर। तो तैंतीस का ए आंसर होगा, बिल्कुल याद रखेंगे। चलते नेक्स्ट आपका चौंतीसवें नंबर सवाल पर। चौंतीसवां सवाल क्या है कि लेबनान में हुए भारी विस्फोट के बाद प्रधानमंत्री हसन ददियाब के इस्तीफे के बाद किसे वहां का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो ए में अलेक्जेंडर लुकासर के, बी में आपका मार्क फिलिपिस, सी में मुस्तफ़ा अदीब और डी में इरफान अली। तो आपका आंसर होगा, बिल्कुल याद रखें, चौंतीस का आंसर होगा आपका सी होगा, मुस्तफ़ा अदीब को बनाया गया। जब लेबनान में हुए भारी विस्फोट के बाद आपका प्रधानमंत्री हसन ददियाब के इस्तीफे के बाद जो बनाया गया लेबनान का प्रधानमंत्री, तो आपका मुस्तफ़ा अदीब को बनाया गया। चौंतीस का सी होगा। चलते हैं नेक्स्ट पैंतीसवें नंबर सवाल पर। पैंतीसवां सवाल क्या बना कि भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ए में केरल, बी में आंध्र प्रदेश, सी में तमिलनाडु, डी में ओडिशा। तो याद रखेंगे आपका आंसर होगा केरल होगा, पैंतीस का ए होगा। केरल में आपका जो पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित किया जाएगा, बिल्कुल याद रखें पैंतीस का ए। और आपसे क्या पूछे केरल, जी मालूम होगा कि केरल के तट पर एक विद्रोह हुआ था जो मपला विद्रोह उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। मपला जनजाति पूछेगा किस राज्य का, तो आपका ए, केरल का। और आपसे क्या पूछेगा, बिल्कुल याद रखें केरल के पश्चिमी तट को मालाबार तट बोलते हैं और आपका पश्चिमी घाट में ही एक पलक्कड़ दर्रा अवस्थित है, याद रखिए जो केरल में। और केरल में सबसे पहले मानसून आता है, ये भी मालूम होगा आपको, याद रखेंगे कि सबसे पहले जो मानसून प्रवेश करता है किस राज्य में, जो जून के प्रथम सप्ताह में प्रवेश करता है वो आपका केरल में। तो पैंतीस का ए हुआ। चलते हैं नेक्स्ट छत्तीसवें नंबर सवाल पर। और मोहिनी अट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? केरल। ओनम किस राज्य का त्यौहार है? केरल, याद रखें। थुलाल, थुलाल मोहिनी अट्टम किस राज्य है? तो केरल, याद रखें। छत्तीसवां सवाल क्या कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में आयोजित होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? ये आपका सवाल है। तो ए में ऑस्ट्रेलिया, बी में न्यूजीलैंड, सी में दक्षिण अफ्रीका, डी में भारत। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखेंगे जमास्ट आपका छत्तीस का आंसर होगा डी होगा भारत को आपका दो हज़ार इक्कीस का जो टी ट्वेंटी मुकाबला होगा वो भारत को सौंपा गया है, यानी भारत में आयोजित की जाएगी। तो छत्तीस का डी होगा। चलते हैं नेक्स्ट सैंतीसवें नंबर सवाल पर। अभी तक इस वीडियो को जो लाइक नहीं किया लाइक कर देंगे, फटाफट शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच।
सैंतीसवां सवाल की हाल ही में प्रकाशित की गई पुस्तक वन अर्जेंट मर्डर किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये में सुधा मूर्ति, बी में चेतन भगत, सी में विजय कुमार चौधरी, डी में यतीश यादव। तो आपका आंसर होगा सैंतीस का बी हुआ आपका चेतन भगत, जो वन अर्जेंट मर्डर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? Chetan Bhagat, half girlfriend Chetan Bhagat. और 105 रूम रूम इन रूम इन 105 पुस्तक कौन लिखा? तो रूम नंबर 105 इन पुस्तक कौन लिखा? तो आपका चेतन भगत, हाफ गर्लफ्रेंड, तो चेतन भगत। तो सैंतीस का बी हुआ। चलते नेक्स्ट अट्ठाईस अड़तीसवें नंबर सवाल पर। अड़तीसवां सवाल, किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का निर्माण किया जा रहा है? तो ए में अरुणाचल प्रदेश, बी में उत्तर प्रदेश, सी में असम, डी में पश्चिम बंगाल। तो आपका आंसर होगा बिल्कुल याद रखें असम में होगा आपका जो भारत के सबसे लंबी नदी रोपवे का निर्माण किया जा रहा है, तो आपका सी होगा असम में, अड़तीस का सी। और याद रखेंगे अब क्या पूछे है आपका कि सत्रिया बिहू बिछुआ किस राज्य का लोक नृत्य है? तो असम, अड़तीस का सी होगा। चलते नेक्स्ट उनचालीसवें नंबर सवाल पर। उनचालीसवां सवाल के बारे हाल ही में किस अरब देश ने पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बराकाह का प्रचलन शुरू किया? तो ए में सऊदी अरब, बी में इराक, सी में बहरीन और डी में संयुक्त अरब अमीरात। ये आपका सवाल है। कहने का मतलब कि हाल ही में किस अरब देश ने पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बराक बराकाह का प्रचलन शुरू किया? तो आपका संयुक्त अरब अमीरात होगा। याद रखें जो अबू धाबी इसका राजधानी है ई का। और आपको मालूम होगा ई में तेरहवें I P L चल रहा है। बिल्कुल आज जो फाइनल मैच है दिल्ली और मुंबई के बीच, याद रखें उनचालीस का डी होगा। चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट सवाल है चालीसवां। चालीसवां सवाल क्या बोल रहा है आपका कि कौन सा राज्य स्थानीय लोगों के लिए सरकारी नौकरियों की सौ परसेंट सीटों का आरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो ए में मध्य प्रदेश, बी में हरियाणा, सी में उत्तराखंड, डी में झारखंड। <coughs> तो आपका आंसर होगा मध्य प्रदेश। याद रखें चालीस का ए होगा बिल्कुल, जो सौ परसेंट सीटों को आरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया जो आपका मध्य प्रदेश, चालीस का ए। तो आज का मास्ट जो मिला एम सी क्यू के रूप में चालीस मास्ट current affair with study GK, तो जरूर बताएंगे आप कमेंट बॉक्स में आज का चालीस मास्ट कैसा लगा। जो सेट प्रैक्टिस आपका दूसरा था, तो कल मैं तीसरा सेट प्रैक्टिस लेकर आऊँगा। तो आपको मालूम होगा कि NTPC के एग्जाम से पहले मैं अधिक से अधिक आपको current Affairs है से रिवीजन करा दूं, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, देखने, देखने के बाद आप जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो आज का मोस्ट चालीस current Affairs मिला, जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो कल फिर मिलेंगे सुबह में। तो आज का दिन आप लोग के लिए मंगलमय है, मैं कामना करता हूं। और आप लोग फूल जैसे खिलते रहिए, हंसते रहिए बिल्कुल। तो आप लोग से विदा लेता हूँ, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय GRADE UP कॉम्पिटिटिव क्लासेस, जय बिहार।